मामला, युवक पर किया रॉटविलर नस्ल के कुत्ते ने हमला। सोसाइटी के बच्चे कुत्तों को टहलाने लाए थे, अचानक पीड़ित शख्स हेमंत पर हमला कर दिया कुत्ते ने और कविनगर की एक सोसाइटी का ये मामला बताया जा रहा है। तो बड़ी खबर Ghaziabad से, Ghaziabad में फिर से एक कुत्ते के हमले का मामला सामने आया है। युवक पर रॉट विलर नस्ल के कुत्ते ने हमला किया है। बताया जा रहा है कि सोसाइटी के बच्चे कुत्ते को टहलाने लाए थे और अचानक पीड़ित शख्स हेमंत पर कुत्ते ने हमला कर दिया। कविनगर की एक सोसाइटी का यह मामला बताया जा रहा है। Lucknow से बड़ी खबर है, लॉरेंस बिश्नोई गैंग को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। यूपी के बाहुबली नेता की भी रेकी की थी और यूपी के बाहुबली नेता की फिराक में था लॉरेंस बिश्नोई गैंग। विधानसभा चुनाव के दौरान विधायक के जिले में डेरा डाल रखा था और अयोध्या की एक हिस्ट्री शीटर और लोकल नेता का सपोर्ट भी इसे था। बिश्नोई गैंग के शूटर्स के ठहरने और खाने पीने का इंतजाम भी इस लोकल नेता के द्वारा किया गया था। शूटर्स की टीम में शामिल था एक फैजाबाद का नाबालिग और बाहुबली की हत्या के लिए हथियार का इंतजाम भी किया गया था। आपको बता दें कि पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या का आरोपी है लॉरेंस बिश्नोई गैंग। अविनाश, बहुत बड़ा खुलासा हुआ है लॉरेंस बिश्नोई गैंग को लेकर। बताया जा रहा है कि विधानसभा के चुनाव के दौरान एक जिले में इसके गैंग के लोगों ने डेरा डाल रखा था और उसे लोकल नेता का सपोर्ट भी हासिल था।
बिल्कुल, देखिए ये चौंकाने वाला खुलासा है धीरेन्द्र, क्योंकि जिस तरीके से ये बात सामने आई है कि कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने यहाँ पर रेकी करवाई थी अपने शूटरों के जरिए, और चूंकि उनकी प्लानिंग थी कि जो यहाँ के एक बाहुबली नेता हैं उनकी हत्या कराई जाए, और इसके लिए बाकायदा जो उसके शूटर्स थे उन्होंने चुनाव के दौरान जो हालिया विधानसभा चुनाव हुआ है उस चुनाव के दौरान ही अयोध्या जिले में इसके शूटरों ने डेरा डाल रखा था, उसमें वहीं के एक लोकल नेता द्वारा मदद करने की बात सामने आ रही है। ये बात भी सामने आ रही है धीरेन्द्र की इस हत्या को अंजाम देने के लिए बिश्नोई गैंग ने एक खास तरह की 50 कैलिबर राइफल की भी व्यवस्था कर ली थी। दरअसल इस राइफल का इस्तेमाल जो बुलेट प्रूफ गाड़ियां होती हैं उनको भेदने के लिए किया जाता है, क्योंकि देखा जाए तो जिस बाहुबली नेता का जिक्र हो रहा है, माना जा रहा है कि उस बाहुबली नेता के पास बुलेट प्रूफ गाड़ी है और उसी बुलेट प्रूफ गाड़ी का इस्तेमाल उस नेता के द्वारा किया जाता है। लेकिन देखिए जो जानकारी सामने आई है, चूंकि कहा जा रहा है कि सिद्धू मूसेवाला की जिस तरीके से हत्या हुई उस हत्या को लेकर बिश्नोई से और उससे जुड़े जो तमाम इसके गैंग के सदस्य हैं उनसे पूछताछ भी हो रही है, और उसी पूछताछ में इस बात का खुलासा हुआ है कि विधानसभा चुनाव के दौरान लॉरेंस बिश्नोई गैंग यहां के एक लोकल नेता के कहने पर एक बाहुबली नेता की हत्या को अंजाम देना चाहता था और उसके लिए बाकायदा जो इसके शूटर्स थे उन्होंने रेकी की थी, तैयारी पूरी कर ली गई थी, लेकिन बिश्नोई गैंग उस हत्याकांड को अंजाम देने में सफल नहीं हो पाया। माना जा रहा है कि देखिए, पुलिस से पूछताछ जब होगी तो उस पूछताछ में इस पूरी प्लानिंग को लेकर कुछ और भी अहम और चौंकाने वाले खुलासे हो सकते हैं।
अविनाश, क्या अभी तक कोई जानकारी मिल पाई कि गैंग के कितने सदस्य जिले में ठहरे हुए थे? साथ ही साथ जिस लोकल नेता की बात सामने आ रही, जिन्होंने सपोर्ट दे रखा था, पनाह दे रखी थी, उसके बारे में कोई जानकारी मिल पाई?
देखिए धीरेन्द्र, जहां तक सवाल लॉरेंस बिश्नोई गैंग का है तो कहा जाता है कि इसके गैंग में 500 से ज्यादा शूटर्स पूरे देश में फैले हुए हैं और उत्तर प्रदेश में भी कई कुख्यात ऐसे शूटर्स हैं जो कि इसके गिरोह में शामिल हैं, जो इसके साथी हैं। जहां तक सवाल इस पूरे मामले को लेकर है तो कहा जा रहा है कि चूंकि एक लोकल नेता का सपोर्ट था।